जैशे कृष्णा दोस्तों केसे है आप सब मैं हूँ विशाका आज मैं आपको सेहत मन आमला की चटनी की रेसिपी बताने वाली हूँ आमला में विटामिन सी पोहत मातरा में होता है तो आप इसे ज़रूर ड्राइ करिएगा तो ना आदा कप यहाँ पर मैंने चॉप की हुए आमला लिये है तो इसे हम मिक्सिजार में डालेंगे इसी के साथ आदा कप ताजे नरियल के तुकडे है वो भी डालेंगे एक बड़ा चमज भुनी हुई चना डाल अद्रक चोटा सा ही तुकडा एक चोटी हरी मिर्च एक चोटा चमज इतना हमें गूर डालना है चाहे तो आप इसमें चीनी डाल सकते हैं आदा चोटा चमज इतना जीरा स्वादा नुसार नमक धेर सारे ताजे धनी के पत्ते डालेंगे इसमें थोड़ा सा पाने डालेंगे और इसे न हमें एकदम से बारिक पीस लेना है तो गाईज यहाँ पर आमला की चटनी तयार है तो इसे हम बावल में निकाल लेते हैं इसके उपर तड़का देंगे तो पैन में एक चोटा चमज इतना तेल डालेंगे आदा चोटा चमज इतना राई सुकी लाल मिर्च चुटकी बर इतना हिंग पाउडर थोड़े से कड़ी पत्ता और आदा चमज इतना सफीद तील डालेंगे और हमें तूरंथ ही गैस की फ्लेम को कर लेना है बंद तो इस तड़के को न हम चटने के उपर डालेंगे तो आमला की चटनी तयार है तो इसे ना आप डूसा इडली के साथ या आपको जो भी मन पसंद स्नाग हो उसके साथ खाई ये बहुत ही हल्दी रहती है आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे जरूर राए करें फिर मिलती हो और एक नई रेसिपी के साथ